हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Jeet Vlogs और आज हम बात करने वाले हैं top ten two hundred C C to five hundred C C popular bike जिसका सेल बहुत ही अच्छा है। एंड दोस्तों दिन ब दिन जो है उनका सेल इंक्रीज भी हो रहा है, पॉपुलैरिटी भी इंक्रीज हो रही है। तो दोस्तों पॉपुलैरिटी क्यों इंक्रीज कर रही है, लोग क्यों बाय कर रहे हैं, उसमें क्या प्रो एंड कॉन्स है, मॉडल में आपको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये सारी डिटेल ना इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए जानते हैं।
दोस्तों नंबर टेन पे है Bajaj Dominar four hundred C C model. And दोस्तों इसका जो एवरेज सेल है ना seven hundred to one thousand per month जाता है। एंड दोस्तों अगर इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात की जाए तो one point nine six lakhs है और ऑन रोड प्राइस अगर टेंटेटिव बताऊं तो two point twenty four lakhs के आसपास पड़ जाता है। एंड दोस्तों ये मॉडल की फ़ैन फॉलोइंग अलग ही है। एंड बजाज में जो डोमिनार आने के बाद में ना एक अच्छा कंपटीशन बिल्ड किया हुआ है एंड अच्छा मॉडल जो है इंट्रोड्यूस किया हुआ है four hundred C C segment में। अगर इसके इंजन की बात करें तो दोस्तों इंजन जो है three seventy three point three C C का इंजन आता है, फोर्टी पी एस का पावर प्रोड्यूस करता है, थर्टी फाइव एन एम का टॉर्क देता है, one eighty seven K G की ये बाइक है, डुअल चैनल ए बी एस है दोस्तों, एल ई डी हेडलाइट है और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स के अंदर आपको मिल जाते हैं। मैक्सिमम जो है आपको एल ई डी के साथ इक्विप मिलेगा। एंड दोस्तों राइडिंग करने में राइडिंग पोजीशन की बात की जाए तो बहुत ही अच्छा है, फ्रंट सस्पेंशन बहुत अच्छा है, रेयर सस्पेंशन को लेके थोड़ा सा फिंगर पॉइंटिंग है, अदरवाइज इस प्राइस में ये जो मॉडल है ना बहुत ही अच्छा है। बट अगेन थोड़ा सर्विस साइड को लेके जो बोलते हैं ना कौन से एक मॉडल में होता है कि सर्विस साइड को लेके फिंगर पॉइंटिंग है, अदरवाइज ये मॉडल जो है टोटली डिजर्व करता है अच्छे नंबर्स। दोस्तों नंबर नाइन पे है Bajaj Avenger two twenty C C model. And दोस्तों इसका जो एवरेज सेल होता है वो nine hundred to thirteen hundred pieces per month हो जाता है आराम से। अगर इसकी एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो वन पॉइंट टू लैक्स है। एंड दोस्तों अगर इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो one point thirty six lakhs approx का पड़ जाता है ऑन रोड प्राइस। एंड दोस्तों अगर इसके इंजन की बात करें तो टू ट्वेंटी सी सी का इंजन आता है, nineteen point zero three P S का पावर प्रोड्यूस करता है, seventeen point fifty five N M का टॉर्क मिल जाता है, one sixty three K G की बाइक है, सिंगल चैनल ए बी एस के साथ में आते हैं। एंड ऐसे बहुत सारे अच्छे फीचर्स इसके अंदर हैं। दोस्तों मैंने बहुत बार बोल चुका है कि एवेंजर जो है ना वुमेन राइडर और शॉर्ट हाइट पीपल्स के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, because इसमें आपको लोअर सिटिंग हाइट मिल जाती है, फुट पैक्स जो हैं थोड़ा सा आई की तरफ हैं जिससे कि आपका कंफर्टेबल पोजीशन भी हो जाता है। सिटी और हाईवे दोनों के लिए ही बहुत ही अच्छा है। एंड सीट जो अच्छा ब्रॉड मिल जाता है, इवन जो आपका जो विजन है ना और हैंडलिंग है वो भी बहुत ही अच्छी है इसके अंदर। बट दोस्तों इसका जो रेयर सीट है, जो मतलब जो पीलियन के लिए सीट है वो उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। सिंगल राइडर के लिए बहुत अच्छी है, बट डबल अगर आप राइड कर रहे हैं तो रेयर पिलियन सीट इतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। सिर्फ एक ही इसके अंदर कौन सा है, अदरवाइज मॉडल बहुत ही अच्छा है एंड बहुत ही ज़्यादा राइडर्स जो हैं इसको राइड करते हैं और सेटिस्फाइड भी हैं इस मॉडल से।
दोस्तों नंबर एट पे है Bajaj Dominar two fifty C C model. इसका एवरेज सेल अगर बात करें तो thousand to twelve hundred pieces जो है पर मंथ सेल होता है। अगर इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें one point eighty three lakhs approx है एंड दोस्तों एक्स शोरूम प्राइस जो है वन पॉइंट सिक्सटी फोर है। अगर इंजन की बात करें तो two forty eight point seventy seven C C का इंजन आता है, ट्वेंटी सेवन पी एस का पावर प्रोड्यूस कर देता है, twenty three point five N M का टॉर्क आराम दे देती है, वन एटी के जी की बाइक है, डुअल चैनल ए बी एस के साथ में इक्विप्ड आता है, अलॉय व्हील, ट्यूबलेस टायर, ये सब कॉमन फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं। दोस्तों इस प्राइस रेंज के हिसाब से इस मॉडल का सेल्स बहुत ही अच्छा होना चाहिए था, ऐसा बजाज की एक्सपेक्टेशन थी, बट सेल्स ना होने के पीछे कुछ रीजंस हैं। इसकी build quality and service, Bajaj की बिल्ड क्वालिटी एंड सर्विस में ना बहुत ज़्यादा फिंगर पॉइंटिंग्स हैं दोस्तों। एंड कोई भी अच्छा राइडर जो बाइक को अच्छे से जानता हो, जिसको अच्छी नॉलेज हो बाइक के बारे में, वो बजाज प्रेफर नहीं करेगा। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, because मैंने भी कहीं फेस किया है, मेरे फ्रेंड सर्कल्स में भी है एंड मैंने देखा है कि उनकी इंजन जो है उतने ज़्यादा रिलायबल्स नहीं होते हैं। आपको न्यू में बहुत अच्छा देते हैं बट आफ्टर फ्यू ईयर्स के बाद में बाइक जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है। एंड आप लोगों ने भी, अगर आपके फ्रेंड्स या फ्रेंड सर्कल्स में आप ही यूज़ करते हैं तो आपने भी ये चीज़ देखी होगी। सर्विस सेंटर्स तो मैं मानता हूँ सिटी सिटी डिपेंड करते हैं, बट हाँ बिल्ड क्वालिटी जो है वो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंड बजाज में वो थोड़ा सा लेक करती है। इसकी वजह से जो नंबर्स हैं वो अच्छा ग्रैब नहीं कर पा रहे हैं इंडियन मार्केट में। दोस्तों नंबर सेवन पे है K T M two fifty C C model है। दोस्तों इसका एवरेज सेल जो है थाउजेंड टू आपको थर्टीन हंड्रेड मिल जाएगा एंड इसकी अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो two point zero four lakhs है और ऑन रोड प्राइस जो है two point twenty seven lakhs approx है। दोस्तों अगर इसके इंजन की बात करें तो two forty eight point eight C C का इंजन मिल जाता है, थर्टी पी एस की पावर प्रोड्यूस कर देता है, टॉर्क जो है ट्वेंटी फोर एन एम का मिल जाता है, डुअल चैनल ए बी एस के साथ इक्विप्ड है and graphic look, naked body concept, दोस्तों लुक तो बहुत ही अच्छा लगता है। एंड दोस्तों इसका सेल्स नंबर उतना ग्रैब ना करने का रीज़न जो है ना वो है इसका प्राइस रेंज। दोस्तों प्राइस जो है थोड़ा हायर साइड में है इस सेगमेंट में, क्योंकि टू फिफ्टी सेगमेंट में अगर देखा जाए तो और भी मॉडल्स हैं जो इसे चीपर रेट में मिल जाते हैं, तो थोड़ा प्राइसिंग की वजह से लोग जो हैं ज़्यादा बाय नहीं कर पाते, अदरवाइज़ मॉडल में कोई भी कमी नहीं है। दोस्तों ये नेकेड बॉडी sports bike है और डेली कम्यूटिंग के लिए बहुत ही अच्छी है। डेली आप राइड, स्ट्रीट्स के लिए स्ट्रीट फाइटर कहा जाता है इसको, राइड करने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। इवन यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा पसंद भी है इसका लुक एंड डिज़ाइन। दोस्तों नंबर सिक्स पे है के टी एम की three ninety C C model and दोस्तों इसका एवरेज सेल जो है eleven hundred to thirteen hundred pieces per month हो जाता है आराम से। एंड अगर इस मॉडल के एक्स शोरूम प्राइस की बात की जाए तो two point fifty seven lakhs के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस है। दोस्तों ऑन रोड प्राइस जो है टू पॉइंट नाइन लैक्स के आसपास पड़ जाता है अप्रॉक्स। एंड दोस्तों अगर इंजन की बात करें तो three seventy three point two C C का इंजन पड़ जाता है। अगर इंजन पावर की बात करें तो forty three point five P S की पावर प्रोड्यूस करता है, थर्टी सेवन एन एम का टॉर्क है, डिजिटल क्लॉक मिल जाता है आपको इसके अंदर, आपको अंदर इसके अंदर डुअल चैनल ए बी एस मिल जाता है and same naked body sports मतलब बाइक लुक, इसमें आर सी एडवेंचर, अभी ये सब बाइक जो है थ्री नाइन्टी सीसी में ऐड हुई हैं एंड इसके वजह से सेल जो है, नंबर जो है बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों एक बात तो है, के टी एम का मार्केट बहुत ही अच्छा है एंड इसकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बड़ी है। दोस्तों इंडिया में उतना ज़्यादा सेल्स नंबर ग्रैब इसलिए नहीं कर पा रहा है because हाँ, क्योंकि जो इसका प्राइस सेगमेंट जो है ना वो थोड़ा हायर साइड में है। अदरवाइज बाइक में जैसे मैंने टू फिफ्टी सीसी में कहा था कि कोई कमी नहीं है, फुली फीचर्ड मॉडल होते हैं, फीचर्स बहुत ज़्यादा लोडेड होते हैं। जब उसके फीचर्स लिस्ट देखेंगे एंड कंपेयर करेंगे तो मार्केट में बाकी बाइक से इसका फीचर्स हाई है, तो ऑब्वियसली बात है फीचर्स ज़्यादा मिलने का तो आपको प्राइसिंग सेगमेंट जो है वो भी हाई हो जाता है।
दोस्तों नंबर फाइव पे है रॉयल एनफील्ड की हिमालयन। एंड दोस्तों इसका एवरेज सेल की बात करें तो बारह सौ से पंद्रह सौ पीसेस जो है पर मंथ एवरेज निकाल देती है। एंड दोस्तों अगर इसकी बात करें एक्स शोरूम प्राइस की तो one point nine one lakh के आसपास पड़ जाती है। एंड ऑन रोड प्राइस की बात करें तो two point nineteen lakhs approx का ऑन रोड प्राइस है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट मॉडल के अलग अलग प्राइसें मिल जाते हैं। अगर इसके इंजन की बात करें तो फोर इलेवन सीसी का इंजन मिल जाता है आपको, twenty four point eighty three P S का पावर प्रोड्यूस करती है। टॉर्क जो है थर्टी टू एन एम का है, वन नाइन्टी नाइन के जी मतलब दो दो सौ किलो के आसपास की ये बाइक पड़ जाती है आपको। Dual channel A B S and बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं इसके अंदर जो आपके टूरिंग के टाइम पे बहुत ज़्यादा काम आते हैं। दोस्तों इस मॉडल को इकोनॉमिक टूरिंग बाइक कहा जाता है। एंड दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे ऐसे एसेसरीज भी हैं जो आपके टूरिंग के टाइम पे ना बहुत ज़्यादा काम आता है। ये on road off road bike भी है, मिड रेंज एडवेंचर बाइक भी कहा जाता है इसको। एंड दोस्तों इसका पूरा सेटअप जो है ना मतलब हाईवे के लिए ही बनाया गया है। सिटी राइड में उतना ज़्यादा अच्छी हैंडलिंग आपको नहीं मिलेगी, बट हाँ लॉन्ग राइड में आपको बहुत ही अच्छा कंफर्ट ये बाइक देती है। दोस्तों नंबर फोर पे है Bajaj Pulsar two twenty C C model and दोस्तों इसका एवरेज सेल जो है four thousand five hundred to five thousand आराम से ये मंथली निकाल देती है। एंड अगर बात की जाए इसके एक्स शोरूम प्राइस की तो वन पॉइंट टू लैक्स का इसका एक्स शोरूम प्राइस है। एंड ऑन रोड प्राइस की अगर बात करें तो one point thirty seven lakhs का इसका ऑन रोड प्राइस अप्रॉक्स पड़ जाता है। अगर इसके इंजन की बात करें तो टू ट्वेंटी सीसी का इंजन आता है, twenty point four P S का पावर प्रोड्यूस करते हैं, eighteen point fifty five N M का टॉर्क मिल जाता है आपको, वन सिक्सटी के जी की बाइक है। एंड दोस्तों बहुत सारे फीचर्स ना इस मॉडल में आपको और मिल जाते हैं, डिजिटल हेडलाइट और टेल लाइट और alloy wheels, tubeless tyre, dual channel A B S, ये सब चीज़ें आपको ऑप्शन इसमें कुछ ना कुछ टाइम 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 चेंज आता रहता है। लुक जो है बहुत पहले से ही यही सेम मिल रहा है एंड फीचर जो है इसमें एड ऑन किए करते जा रहे हैं ग्राफिकली, लुक वाइज एंड कुछ टायर्स को लेके कुछ कुछ मॉडिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों यंगस्टर्स को इसलिए ये पसंद है because two twenty C C का पावर का जो इंजन है आपको मिल जाता है डेढ़ लाख के अंदर अंदर। यही यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। एंड स्पोर्टी लुक भी है दोस्तों, अच्छे खासे फीचर्स मिल जाते हैं। इवन जो इसका सर्विस नेटवर्क है वो भी वाइड है और जल्दी जल्दी सर्विस आपको आपके सिटी के आसपास ही मिल जाता है। एंड दोस्तों सर्विस कॉस्ट भी लो है। तो ये सारे चीज़ों की वजह से इसका जो सेल्स नंबर है ना वो अच्छा मिल जाता है।
पे है रॉयल एनफील्ड की बुलेट इलेक्ट्रिक स्टार्ट मॉडल है। दोस्तों इसका जो एवरेज सेल है ना five thousand to six thousand average monthly हो जाता है। एंड दोस्तों पॉपुलर भी बहुत अच्छी है। एंड इलेक्ट्रिक स्टार्ट मॉडल के अगर, अगर इसके एक्स शोरूम प्राइस के बारे में बात करें तो one point forty two lakh के आसपास में इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड प्राइस अगर अप्रॉक्स बात की जाए तो वन पॉइंट सिक्स लाख से ज़्यादा पड़ जाता है। अगर इंजन की बात करें तो थ्री फोर्टी एट सी सी का इंजन आता है जो twenty point zero seven P S का पावर प्रोड्यूस करता है, ट्वेंटी एट एन एम का टॉर्क मिल जाता है, वन नाइंटी के जी के आसपास बाइक है, सिंगल चैनल ए बी एस आता है, हेलोजन बल्ब आता है और रेट्रो लुक के साथ में आपको ये मॉडल मिल जाता है। टोटल इसमें तीन कलर इसमें जो है ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाते हैं। एंड ऑब्वियस बात है दोस्तों, बुलेट के जो फीचर्स हैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल मिल जाते हैं। मतलब इसमें जो कॉन्सेप्ट लगाया गया है ना रेट्रो का, वो है लेस फीचर्स लेस इश्यूज वाला। एंड बी एस सिक्स में थोड़ा सा जो साउंड है इसका थोड़ा दबा दिया गया है, अदरवाइज ये मॉडल जो है लुक वाइज राइड वाइज एक इसका अलग ही चार्म है, मज़ा है दोस्तों, वो किसी और मॉडल में नहीं आता। इसीलिए जो इसकी फ़ैन फॉलोइंग है वो दिन ब दिन इंक्रीज हो जा रही है एंड सेल्स नंबर भी इंक्रीज हो रहे हैं। दोस्तों नंबर टू पे है Royal Enfield Bullet kick start model है। दोस्तों इसका एवरेज सेल जो है eight thousand twelve thousand है, जो कि बहुत ही अच्छा है पर मंथ के हिसाब से। एंड दोस्तों अगर इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात की जाए तो one point thirty three lakhs के आसपास पड़ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो वन पॉइंट फिफ्टी लैक्स के आसपास अप्रॉक्स आपको मिल जाएगा। अगर इसके इंजन इंजन की बात करें तो थ्री फोर्टी सिक्स सी सी का इंजन आता है, जो कि आपको पावर देता है twenty point zero seven P S का एंड टॉर्क जो मिल जाता है ट्वेंटी एट एन एम, जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड दोस्तों one eighty six के जी के आसपास बाइक पड़ जाती है। क्लासिक से सिर्फ चार किलो जो है उसका वेट कम होता है। सिंगल चैनल ए बी एस और बेसिक फीचर के साथ में आपको ये मॉडल मिल जाता है। मेन चीज़ जो इसकी फैन फॉलोइंग है ना दोस्तों, इसका साउंड एग्जॉस्ट था, बट अभी उतना ज़्यादा बी एस सिक्स में नहीं आ रहा है, थोड़ा R P M high high आ चुका है। दोस्तों रॉयल एनफील्ड स्टैंडर्ड का एक बहुत ही बड़ा ह्यूज फैन फॉलोइंग है दोस्तों। बहुत ही लोग इसके लुक को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, खासतौर इसका हैंड पेंट आर्ट वाला जो टैंक है ना दोस्तों वो, और जो इसका बुलेट का लोगो को आते हैं बहुत ही अच्छा लगता है। इवन इसको राइड करने में भी बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। मतलब आप जब इसकी किक स्टार्ट करते हैं एंड उसका फील जो आता है ना वो डिफरेंट लेवल का है, तो इसलिए इसको मॉडल को बहुत ही ज़्यादा सेल्स नंबर मिल जाता है।
दोस्तों नंबर वन पे जो है वो है Royal Enfield Classic three fifty C C model है। दोस्तों thirty thousand to forty thousand per month जो है ये सेल देती है रॉयल एनफील्ड को। दोस्तों बाकी सभी कंपनी का सेल और इस मॉडल का सेल जो है मिलाएं तो बहुत ही ह्यूज नंबर है दोस्तों, और बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जो है रॉयल एनफील्ड को ये मॉडल देता है। अगर इसके स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए, एक्स शोरूम प्राइस की बात की जाए तो one point सिक्सटी वन लैक्स के आसपास में इसका एक्स शोरूम प्राइस मिल जाता है। ऑन रोड प्राइस की अगर बात करें तो वन पॉइंट एटी वन से स्टार्ट हो जाता है इसका ऑन रोड प्राइस। अगर इसके इंजन की बात की जाए तो same three forty six C C का इंजन मिल जाता है जो कि twenty point seven zero seven P S का पावर प्रोड्यूस करता है, ट्वेंटी एट एन एम का जो है टॉर्क दे देता है, वन नाइन्टी फाइव के जी के आसपास की बाइक है, single channel A B S, dual channel A B S के साथ मिल जाता है, स्प्लिट सीट मिल रहा है, थर्टीन पॉइंट फाइव लीटर्स का टैंक मिल जाता है, अलॉय व्हील्स भी ऑप्शन अवेलेबल है, मैट कलर भी है और ग्लोसी कलर भी है। कलर्स की बहुत बड़ी रेंज है दोस्तों क्लासिक सीरीज़ में ही। क्लासिक में मतलब आपको बहुत सारे ग्राफिक्स चेंज मिल जाएंगे, सिग्नल्स है, स्टेल्थ ब्लैक है जो बहुत सेल करते हैं, गन मेटल ग्रे, ये सब कलर्स बहुत ज़्यादा सेल होते हैं। एंड इसकी फ़ैन फॉलोइंग सच में ही बहुत ही ज़्यादा ह्यूज है। एंड लोग इसके रेट्रो लुक और इसके एडवांस फीचर जो उसके अंदर अभी बी एस सिक्स में दिए गए हैं वो भी लोगों को पसंद आ रहे हैं। I hope दोस्तों आपको two hundred to five hundred C C की पॉपुलर बाइक्स का आइडिया हो चुका होगा किसके अच्छे नंबर्स हैं। ऑब्वियसली रॉयल एनफील्ड जो है अभी रूल कर रही है, मतलब उसका मार्केट जो है बहुत ही अच्छा ग्रिपिंग कर रखा है, इसीलिए जो नई नई बाइक्स आ रही हैं वो रॉयल एनफील्ड से कम्पीट करने की कोशिश कर रही हैं। बट हाँ, रॉयल एनफील्ड का एक फ़ैन फॉलोइंग बहुत ही ह्यूज है एंड उसको तोड़ना मुश्किल बहुत ज़्यादा होगा। बट हाँ, अच्छे अच्छे मॉडल्स आए तो कॉम्पिटिशन बिल्ड हो गए, क्या पता बाकी को भी अच्छे नंबर्स मिल जाए। दोस्तों यहाँ वीडियो कन करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Guru Jeet Vlogs. ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आपको कौन सा मॉडल पसंद आया।